Windows 12 फाइनली आने वाला है। बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने, Windows 12 का अर्ली मौका प्रोटोटाइप के कुछ leaks आना शुरू हो गए हैं। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि 2024 में आने वाला ही है। और कभी आपको लगा है कि यार Microsoft ने Windows 11 तो अभी 2021 में निकाला था, लेकिन इतनी जल्दी Windows 12 कैसे आ रहा है और क्या नया देखने को मिल सकता है? इन कुछ चीजों के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन एक सवाल आपके मन में अभी तक आ रहा होगा ना कि 2015 में Microsoft ने ऑफिशियली बोला था कि हमारा लास्ट वर्जन होगा Windows का, और Windows 10 जो देखा जाए इसके ऊपर ही हम अपग्रेड देते चले जाएंगे आने वाले समय में और यही फाइनल वर्जन होगा। लेकिन इसका Windows 11, 12 और 13, 14, 15, 16 पता नहीं कितने देखने को मिलेंगे, क्योंकि Microsoft दोबारा से उसी लाइनअप में कूद गया। देखो उस जमाने में सिंपल सा फंडा यह था कि Windows 10 को हमें यहाँ पे निकालना है, लेकिन इसके अंदर हम अपडेट देते चले जाएंगे जिससे Microsoft का Windows 10 पूरा का पूरा एक नया ओवरऑल पूरा डिजाइन के साथ आ जाएगा। मतलब एक बात बता सकता हूं, आज के समय का Windows 10 देखो, 2015 का Windows 10 देखो, बहुत डिफरेंस है यूआई में और फीचर्स वाइज काफी सारी चीजें हेड्स अप हो चुकी हैं। बिल्कुल मैं Windows 11 Windows 10 की तो कंपैरिजन कर ही नहीं रहा हूं, लेकिन बात पता है यहां पर क्या थी कि उस जमाने में Microsoft को लगा नहीं था कि ये चीज उनके लिए थोड़ा गलत डिसीजन होगा। देखो सिंपल सी बात यह कि जैसे आपको मैक ओएस का हर साल एक नया वर्जन देखने को मिलता है, एंड्रॉइड का हर साल एक नया वर्जन आता है, आईओएस का एक हर साल एक नया वर्जन आता है, लेकिन बात की जाए इससे Windows का नया वर्जन नहीं आता। तो उन्होंने भी ये सोचा यहाँ पे क्यों ना हम एक नए विजुअल ओवरहॉल के साथ एक चीज निकाले, नए फीचर्स को इंट्रोड्यूस करें और नए तरीके से इस चीज को प्रमोट करें। और 2021 में मैं लिटरली बता रहा हूं कि 2021 से पहले किसी को भी खबर नहीं थी मार्केट में कि Windows 11 आने वाला है। यहां तक कि इसके बारे में leaks आना चालू हुए थे। इसकी आईएसओ जब ऑनलाइन लीक हो गई थी, जो बाकायदा जिस दिन लीक हुई थी उस दिन मैंने वीडियो भी बनाया था कि लीक्ड आईएसओ पे लीक्ड Windows 11 कैसा लगता है। अगर आप लोग मेरे चैनल को फॉलो कर रहे हो तो याद होगी ये चीज। और उसके बाद ही पता चला कि Windows 11 सच में यहां पर आने वाला और सच में Microsoft ने निकाल दिया। ये सबसे बड़ा सवाल यह कि उस जमाने में किसी को कानों कान खबर नहीं थी कि Windows 11 आ रहा और अभी Windows 12 के साथ भी एक ऐसे ही केस यहां पे कर रहे हैं और Windows 12 को भी किसी को बहुत ही लिमिटेड चीज आ रही है, लेकिन फिर भी leaks वगैरह आना चालू हो गई, स्पेकुलेशन आने लग गई और इसीलिए लगता है कि शायद Windows 12 यहां पे देखने को मिल सकता है। इसके साथ ही बात किया तो Windows 12 को लाने का एक और मकसद ये हो सकता है। देखो Windows 11 जब आया था तो काफी सारे कंप्यूटर्स में इनकम्पैटिबल था, और क्या आपको मालूम है कि 2021 में Windows 11 के लॉन्च के बाद पीसी सेल्स में फिर से बूस्ट आ गया। कई लोगों ने नए पीसी डेवलप करे, कई लोगों ने अपने नए पीसी बनाए, कई लोगों ने नए लैपटॉप्स लिए और सेल्स में जबरदस्त बूस्ट था, क्योंकि इतने लंबे समय से जो पीसी मार्केट है वो पूरी तरीके से खत्म हो रखा था। लेकिन वो चीज देखा जाए तो शायद दोबारा से लोग क्रिएट करना चाहते हैं, क्योंकि जब भी Microsoft नया Windows निकालती है तो हमेशा पीसी सेल्स बूस्ट हो जाती है और लोग नए ओएस के पीछे यहां पर भागते हैं। इसके साथ ही 2024 एक काफी सही डेट है Windows 12 के लिए, क्योंकि एक बात बताऊं आप लोगों को, Windows 10 का जो आखिरी लाइफ साइकिल खत्म होने वाला है ना, वो होने वाला है 2025 में, 2025।
के बाद ऑफिशियल अपडेट Windows 10 के खत्म हो जाएंगे। लेकिन इसी चीज को यहाँ पे Microsoft कैरी करना चाहता है कि जो लोग Windows 11 पे अपग्रेड कर गए उनको Windows 12 पे तो हम डालेंगे, लेकिन जो Windows 10 की यूजर है जो Windows 11 पे अपग्रेड नहीं कर पाए, अब वो एक नया पीसी ले, नई चीज के ऊपर मूव ऑन करो, Windows 12 के ऊपर मूव ऑन कर जाए। सिंपल सी इस टाइप की स्ट्रेटेजीज है, नए सॉफ्टवेयर दिखा के नए पीसी बेचना। लेकिन इतनी ही बातें यहाँ पे खत्म नहीं होती। Windows 12 के अंदर देखा है तो काफी सारे मेजर रीडिजाइन चेंजेस हो सकते हैं। अभी जो लीक निकल कर आया इसके यूआई का आया है, लॉक स्क्रीन, लॉग इन स्क्रीन ये कैसी लगती है, ट्रांसलूसेंट टास्क बार देखने को मिल रही है, कुछ यूआई के एलिमेंट्स के बारे में हमें पता चला है। लेकिन अभी भी ये पता चला है कि ये प्रोटोटाइप स्टेज के अंदर ही है और कोई फाइनल गारंटी नहीं है कि आपको क्या देखने को मिलेगा, क्योंकि अभी भी चीजें अंडर डेवलपमेंट चल रही हैं। और अंडर डेवलपमेंट चीजों को रखने का मतलब ये कि इस बार देखा है तो इंटरनली Microsoft अपने ओएस में काफी मेजर चेंजेस कर सकता है। मतलब Windows 11 जाना जाता था अपनी सिक्योरिटी के लिए, TPM मॉड्यूल होना चाहिए ताकि आपको एक्स्ट्रा सिक्योरिटी देखने को मिले आपके पीसी के अंदर। Windows 12 क्या रहेगा कि एक्स्ट्रा सिक्योरिटी तो देगा प्लस नए प्लेटफॉर्म्स को ट्राई करेगा। जैसे कि आपको पता है कि यहाँ पे एप्पल सिलिकॉन से काफी तगड़ा कंपटीशन आ रहा है एएमडी इंटेल को, और एएमडी इंटेल अपने इंटरनल आर्किटेक्चर में काम कर रही है। यहां तक की बात किया तो मोबाइल फोन के प्रोसेसर से इतने ज्यादा इंस्पायर हो गई है इंटेल की अभी परफॉर्मेंस को और एफिशिएंट को 12 जनरेशन में देना शुरू कर दिया। और सुना है कि एआरएम के डिजाइन को लेकर भी डेस्कटॉप ग्रेड के प्रोसेसर्स पर भी काम कर रहे हैं, जो शायद 24 या 25 तक रिलीज हो सकता है। और अगर इस टाइप का प्रोसेसर अगर मार्केट के अंदर आता है उसके लिए कंपैटिबल ऑपरेटिंग सिस्टम भी तो होना चाहिए, और शायद Windows 12 यहाँ पे ये काम यहाँ पे कर सकता है। मतलब आप लोग समझे कि यहाँ पे नए प्रोसेसर, नए हार्डवेयर में जब चेंजेस आएंगे और उसको संभालने के लिए एक ओएस भी होना चाहिए जो पुराने सॉफ्टवेयर चला ले, नए सॉफ्टवेयर चला ले, नए हार्डवेयर पर भी चल जाए। और इसीलिए यहाँ पे ग्राउंड वर्क यहाँ पे करना जरूरी है और इसलिए Microsoft यहाँ पे काम कर रही है। इसके साथ ही गेमिंग के रिलेटेड नई नई चीजों के ऊपर काम हो रहा है कि नए आरटीएक्स वाले जो ग्राफिक कार्ड आएंगे उनके ऊपर भी, और ये एक काफी बड़ा एक रीजन हो जाता है। तो कुल मिला के बात किया तो Windows 12 के बारे में तो काफी सारी चीजें ऑलरेडी मार्केट में लीक होना शुरू हो चुका है, ऑलरेडी मॉकअप्स वगैरह के बारे में हम बात कर रहे हैं, लेकिन एग्जैक्टली अभी भी हम इसके बारे में नहीं बता सकते जब तक एक स्ट्रॉन्ग लीक ना आ जाए। अभी जो लीक्स इंफॉर्मेशन उससे ये पता है 2024 में आने वाला है और इसके अंदर नए टाइप का डिजाइन होगा। बाकी ज्यादातर चीजें अभी थोड़ी स्पेकुलेटिव फेज में, लेकिन मैं आपको इतना बता सकता हूं कि Microsoft ने फाइनली डिसाइड कर दिया है कि हर साल तो हम नया Windows नहीं निकाल सकते, लेकिन 2-3 साल के बाद अगर हम जब भी अपना Windows निकालेंगे तो एक इंप्रूवमेंट के साथ निकालेंगे, कुछ नई चीजें लोगों को देंगे, जिससे पहले तो जो लोग अपडेट नहीं करते थे उन्हें एक अपडेट करने का रीजन मिले, लोगों को नए फीचर्स देखने को मिले। क्योंकि हर साल देखा जाए तो एक ही वर्जन का नाम बदल बदल के अपडेट निकालने पे लोग उसे अपडेट नहीं करते, लेकिन जब एक नया वर्जन आता है ना तो लोग हमेशा थोड़े एक्साइट हो जाते हैं, जानना चाहते हैं और कई बार इस चक्कर में अपडेट करते हैं, जिससे लोगों को सिक्योरिटी फीचर्स भी मिलते हैं और सर्विसेज भी देखने को मिलती है, जिससे कहीं ना कहीं Microsoft भी कुछ ना कुछ पैसा बना लेती है। और हाँ, Microsoft Windows लगता है कि इस बार फ्री ही आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि Windows 10 का फ्री अपग्रेड से Microsoft सीख गई है कि अगर नया ओएस निकाल लो, फ्री अपग्रेड दे रहे हैं, तो उससे कहीं ना कहीं उनको ही यहाँ पे ज्यादा बेनिफिट होता है, बजाय कि पुराने मॉडल पे जहां पे लोगों से पैसा लिया जाता था।
खैर देखते हैं Microsoft Windows क्या रहता है, लेकिन आपको बता सकता हूँ एक बात, अगर Windows 12 अगर लीक होता है, उसका आईएसओ लीक होता है, कुछ भी अगर आता है ना, यहाँ पे मैं सबसे पहले वीडियोस के ऊपर बना देता हूँ। मतलब कि Windows 12 का अगर आईएसओ लीक हो जाए, कुछ भी अगर आ जाए ना, उसका हैंड्स ऑन वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा। Windows 11 के साथ भी हमने यही चीज करी थी क्योंकि, तो देखते हैं क्या रहती है आगे कहानी। पसंद आए लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करो अगर Windows 12 रिलेटेड और वीडियोस देखना चाहते हो फ्यूचर के अंदर। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए, मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.